नमिश्कार आप देख रहे हैं युक्चर्ण और में हो आपके साथ खुश्श बुशें आए नज़रालते हैं रासान चेर्वी कुश बड़ी खबरों पर रजसान के उप्मुक्यमंत्री दियाकुमारी ने उद्वार को जयापुर सवाई मानसंग इंडोर स्टेडियम में सड़सटवी रास्टवी विध्यालेक का बड़ी प्रतियोगिता का शुभारम किया ज़रान दियाकुमारी ने प्रतियोगिता में भाग ले रहे 27 राज्जियों के खिलाडियों को उजवल भविष्य की शुभकाम नाएं दी दियाकुमारी ने कहा कि प्रधानवंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा शुरू की गई उद्यमान खेल प्रतिभा योजना फिट इंडिया कारिकरम खेलो इंडिया विशेश शेत्र खेल योजना ओलंपिक पोडियम योजना जैसी कई योजनाओं से प्रतिभावान खेलाडियों को खेलों का महामंच मिला है उनके प्रयासों से देश-प्रदेश के होनहार और होनर्मंद युवाओं को अपनी प्र भार्ती गोपाल सैनी, रासान कबडी संग अध्यक्ष तेजस्वी गहलोद, रासान सयूजक रीडा भार्ती मेक सिंग, रासान रगबी फुटबॉल असोशीशन के चेर्मेन सुरेश मिश्वर, रासान प्रात्मिक शिक्षा निदेशक काना राम और जिला शिक्षा अधिकार राजेंद्र हंस भी मौझूद रहे, रासान में गुरुबार को आदिस ज्यादा हिस्सों में घनी कोहरे के कारण, सुबही 11 बजी तक सुरश नहीं दिखा, जयपूर से उद्यपूर जाने वाली फ्लाइट को रच कर दिया गया, कम विजिबिलिटी और सर्ध हवा के कारण बीस जादा जिलो में ट्रैफिक संचालन भी रुख गया, यह लिस्टेशन माउंट आबू का तापमान एक बार फिर जमाओ बिंदू पर पहुंच गया है, यहां पेड़ पौधो और घरों के बाहर खड़ी गाडियों पर ओस की बूंदे जम गई है, मौसम विश्यशग् संबाग के गंगा नगर हन्मानगर चूरू, विकानेर भरत पुर संभाग के भरतपुर करोली सवयна दो धौरपूर धौर्पौर, कोटा संभाग के 12 जहलावार बूंदी, कोटा जयपूर संभाग के जयपूर दौशा अलवर सीकर जुञ्जुनू में, और अजमेर आगोर भीलवाडा टॉक में कोहरे का प्रभाव रहा रासान में सरकार के गचन के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दूसरी बार जैपुर आ रहे हैं जहां जैपुर में होने जा रही डी जी आई जी कॉन्फरेंस में शामिल होने के लिए पीएम पांच जनवरी को जै रहने के लिए कहा गया है वहीं पीएम जैपुर के राजभवन में ही रात्री विश्राम करेंगे इधर पीएम मोदी के बैठक को लेकर प्रदेश बीजेपी कार्याले में सभी तयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है से मजलाल शर्मा खुद गुरुवार को कि जैपुर आते ही पीएम मोदी सीधा कार्या ले जाएंगे वो बीजेपी की प्रदेश पद आधिकारी विधायकों की बैठक लेंगे इस बैठक में संभाग प्रभारी सातों मोर्चों के प्रदेश अध्यक्ष पर शामिल होंगे पार्टी के ओर से सभी को शाम चार बज की आयरा खान अपनी बॉइफ्रेंट और बॉलिवुड फिटनस ट्वेटर नुपुर शिक्रे के साथ उद्यपूर में 8 जनवरी को डेस्टिनेशन वेडिंग करे की यह वेडिंग उद्यपूर में कोडियात रोड इस्तित ताज अरावली रिसॉर्ट में होगी जिसके तह यानी साथ जनवरी को उद्यपूर में दुलहा दुलहन के परिवार सहित दूसरे गेस्ट का आना भी शुरू हो जाएगा जो तीन दिन तक फंक्शन में शामिल होने के बाद 10 जनवरी को वापस लोट जाएंगे वहीं दुलहा दुलहन के परिवार वे महमान जनों के लिए होटेल के सभी 176 कमरे बुक किये गए हैं शोशल मीडिया स्टार दौली मीना इन दिनों अपने एक व्रह जिले दौसा में है उनके वीडियो आए दिन शोशल मीडिया पर वायल होते रहते हैं बदवार को दौली ने प्रेसवारता कर अपनी शोशल मीडिया लाइफ के बार लोकेश मीना आइफस अधिकारी है और उने बताया कि धोली विदेशों में जहां भी जाती है लोग उनके रजस्तानी वेशबुशा लहंगा लूंगडी के कायल हो जाते हैं धोली मीना ने बताया कि वो लगतार विदेश में भारतिय संस्कृति का प्रचार प्रसार करने म परान उन्होंने विश्व प्रसिद महन्दीपूर बाराजी नेलकंट महादेव मंदर पपलाज माता श्री गिर्जाधर धरन मंदर रासान से जोड़े ऐसी खबरों को देखने के लिए बने दिए हमारे साथ यूग चरन पर तब तक लिए नमस्कार